प्रकाश के बिना हमें कुछ दिखाई नहीं देगा जब प्रकाश अपनी आँखों तक पहुचने के बाद मस्तिश्क को संदेश भीजे जाते हैं और अपना मस्तिश्क इस जानकारी का विशलेशन करता है रात के समय अगर कमरे की बत्ती बुझाई गई तो आपके ध्यान में आएगा कि हम कमरे के अंदर की कोई चीज देख नहीं सकते कमरा और उसमें से सब कुछ काला नजर आएगा अंधेरा दिखना ये सिर्फ प्रकाश का अभावदर शाता है जब वस्तूं से भरा कमरा हमें काला दिखता है तब वस्तूं से प्रकाश निर्मान नहीं होता या अपनी आँखों पर परावर्तित नहीं होता इसका मतलब प्रकाश के बिना हमें कुछ नहीं दिखेगा हमें दिखने वाली चीजे दो गूटों में डाल सकते हैं प्रकाश मान वस्तू और प्रकाशित वस्तू प्रकाश मान वस्तू जो खुद प्रकाश बनाती है प्रकाशित वस्तू जो वस्तू प्रकाश अपनी आँखों तक परावर्तित करने में सक्षम होती है सूर्य प्रकाशमान वस्तु का उधारण है और चंद्र प्रकाशित वस्तु है हमारे कमरे में होने वाली वस्तु हैं बिजली का बल्ब या मूमबत्ती जैसे प्रकाश के स्तुरोतों की वजा से दिखाई देती है प्रकाशमान वस्तू खुद का प्रकाश बनाती है इसलिए अप्रकाशमान वस्तूओं को प्रकाशित करती है और वे अपने आँखों से दिखाई देते हैं हम एक प्रयोग करेंगे हम इस लेजर दिये का उप्योग करेंगे जो एक आईने पर संकेत करता है मैंने उसे एक कोण में दर्शाया है इसलिए वो प्रकाश इस गत्ते पर परावर्तित होगा कमरे की बत्तियां मुझा कर लेजर चलाते हैं प्रकाश हवा में से आईने तक और फिर गत्ते तक जाते हुए प्रकाश का अस्तित्व मालूम नहीं पड़ता जिस स्थान पर प्रकाश आईने पर और गत्ते पर गिरता है सिर्फ उसी स्थान पर प्रकाश दिखाई देता है इस स्थान पर प्रकाश का कुछ भाग वस्तू पर परावर्तित होता है और मेरी आँखों तक सफर करता है आईना और मेरी आँखों के बीच में ऐसी कोई भी चीज नहीं जो प्रकाश फिर से परावर्तित कर सके इस रचना में प्रकाश दिखाई देने के लिए चौक का चूर्ण छिड़काएंगे अब हमें प्रकाश का मार्ग दिखाई देगा सर्फ परावर्तन की वजह से हम और आपने आसपास की दुनिया भर की सभी भौतिक वस्तुएं दिखाई देती है प्रकाश कैसे परावर्तित होता है और हमारी आँखों तक सफर करता है जिस कारण हमें दिखना संभव होता है इसका हम अध्यन करेंगे हमें जो सब कुछ दिखाई देता है वो सिर्फ उस वस्तु से निकला हुआ प्रकाश जब हमारी आँखों तक पहुँचता है तभी दिखता है इस छोटे पेड की तरफ देखें आप इस पेड का सिर्फ उपरी भाग देख सकते हो क्योंकि प्रकाश उपरी भाग से परावर्तित हो रहा है और आपकी आँखों तक सफर करता है अगर आपको फुलदान या बॉटल देखनी हो तो आपको अपनी आँख फुलदान या बॉटल की तरफ मोनने पड़ेगी अगर आपको इस पेड की आईने में प्रतिबिम्ब देखनी है तो आपको अपनी नजर पेड के प्रतिबिम्ब की रेशा में ले जानी पड़ेगी अपनी नजर को ऐसी विशिष्ट दिशा में गुमाने को द्रिष्टिक शेप भी कहते हैं एकाद चीज देखने के लिए आपको नजर वस्तु के सीधी रेशा में लाने पड़ेगी जब आप ऐसा करते हो तो प्रकाश उस वस्तु से आपकी आँखों की और दिश्टिक शेप की सीधी रेशा में आएगा बहुत आसान है लेकिन दिश्टिक शेप की संकल्पना बहुत महत्वपूर्ण है दिश्टिक शेप का सिधान्द हमें प्रतिविंब बनाने की क्रिया समझने के लिए मदद करेगा हम एक प्रयोक से पेंसिल के प्रतिविंब का स्थान ढूणते हैं वस्तू से आने वाला प्रकाश हमारी आँखों तक किस तरह से पहुंचता है ये हम ढूनेंगे दो पेंसिल लेकर रबड में फसाए जो स्टैंड के तरह काम करेगा एक छोटा आइना टेबल पर रख दीजिए एक पेंसिल वस्तू और दूसरी प्रतिबिम्ब का काम करेगे वस्तू पेंसिल आइने के सामने रखे बाई तरफ से वस्तू पेंसिल देखकर प्रतिबिम्ब पेंसिल आइने की दूसरी तरफ लगाई ऐसा करते हुए वस्तु पेंसिल प्रतिबिम्ब और प्रतिबिम्ब पेंसिल कोई भी स्तिति में बिलकुल वस्तु और प्रतिबिम्ब की जगा होगे प्रतिबिम्ब पेंसिल की जगा ऐसी होगी कि जहां वस्तु की प्रतिबिम्ब का स्थान होगा आप जब pencil की प्रतिविंब आईने में देखते हैं तक प्रकाश आपके दृष्टी की रेशा पर से सफर करके आपकी आखों तक पहुंचता है वस्तु pencil कमरे के प्रकास तुरोध की वजा से प्रकाशित होती है इस पेंसिल से निकले हुए प्रकाश किरन एक सीधी रेशा में आईने की तरफ जाते हैं इस प्रकाश किरन को आपाति किरन आईने की तरफ प्रकाश आने वाला प्रकाश कहते हैं आपातिक किरन आपकी दृष्टिक शेप रिशाच छेथते हैं उसी बिंदू में आईने को छेथते हैं प्रकाश किरन आईने से परावर्तित होता है और आपकी आँखों तक सफर करता है इस किरन को परावर्तक किरन कहते हैं आईने में वस्तु की प्रतिबिम्ब दिखने के लिए आपको द्रिष्टी प्रतिबिम्ब की सीधी रेशा में रखनी होगी वस्तु से निकलने वाले बहुत सारी किर्णों में से एक आईने पर पड़ेगी और आपके दृष्टिक शेप की रेशा में परावर्तित होगी इसी कृती से दूसरी संकल्पना प्रतिबिंब के स्थान के बारे में हैं आकरती में देखिए कि प्रतिबिंब बिलकुल आईने के दूसरी तरफ आईने की लंब रिशा में होगी आईने से वस्तु तक के अंतर को वस्तु का अंतर कहते हैं आईने से प्रतिबिंब तक के अंतर को प्रतिबिंब का अंतर कहते हैं सभी समतल आयनों के लिए वस्तु का अंतर और प्रतिविंब का अंतर समान होता है परावर्तन का नियम अगर प्रकाश किरन आते हुए और परावर्तित होते हुए उनका निरिक्षन किया तो प्रकाश किरन का परावर्तन होते हुए बरताव परावर्तन नियमों के अनुसार अपिक्षित है आपाती किरन और परावर्तित किरन जिस बिंदू में मिलते हैं उस बिंदू में लंब रेशा निकाली इसे नॉर्मल लाइन कहते हैं ये रेशा आपाती किरन और परावर्तित किरन के बीच विभाजित समान कोण दर्शाती है आपाती किरन और लंबरेशा के बीच वाले कोण को आपाती कोण कहते हैं परावर्तित किरन और लंबरेशा के बीच वाले कोण को परावर्तित कोण कहते हैं ये दोनों कोन ग्रीक अक्षर थिटा से सुचित किये जाते हैं आपाती कोन थिटा आय और परावर्तित कोन थिटा आर ऐसे पड़ते हैं परावर्तन का नियम कहते हैं कि जब प्रकाश किरन किसी भी सतह से परावर्तित होता है तब आपाती कोण और परावर्तित कोण समान होते हैं हमें दिखेगा कि परावर्तित किरन और आपाती किरन लंबरेशा के विरुद्ध बाजु में होते हैं और एक ही प्रतल में होते हैं सारांश हमने सीखा कि प्रकाश सतह से अपेक्षित पद्धती से परावर्तन के नियमानुसार परावर्तित होते हैं प्रकाश परावर्तन ये आपेक्षित पधती क्षितित सतह, खड़े सतह, कोड में होने वाले सतह और वक्र सतह के लिए लागू होता है झाले सतह, परावर्तन के लिए लागू होता है